subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक steroid injection के बारे में सीखेंगे। इंजेक्शन का नाम है hydrocortisone injection. Hydrocortisone injection को हम hydrocortisone सोडियम सक्सीनेट इंजेक्शन के नाम से भी जानते हैं। hydrocortisone दवा का जेनरिक नाम है। आप में से कई दोस्त इस इंजेक्शन को इस नाम से नहीं जानते हैं, आप इसको इसके ब्रांड नेम से जानते हैं। सबसे पॉपुलर ब्रांड नेम जो आप सभी के लिए परिचित है वह है Primacort injection. जी हाँ दोस्तों, जो Primacort injection है उसका कॉम्पोजिशन hydrocortisone ही रहता है। इस ब्रांड नेम के अलावा कई दूसरे ब्रांड नेम भी अवेलेबल है, जैसे Cort S injection, Hydrocort injection, Novacort injection, ये सभी अवेलेबल है। और हो सकता है इनके अलावा कोई दूसरी ब्रांड भी आपको अपने एरिया में मिल जाए। जो भी ब्रांड मिलेगी उसमें जो कॉम्पोजिशन रहेगा वो hydrocortisone ही रहेगा। आप इजीली खरीद सकते हैं और एक ही जगह दूसरा सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम hydrocortisone injection के बारे में पूरी जानकारी जानेंगे जो आपके लिए महत्वपूर्ण है, जैसे कि क्या क्या strength में ये मार्केट में अवेलेबल है, कितने रुपए में मिल जाता है, क्या इसकी यूज होते हैं पूरे विस्तार से, किन किन व्यक्तियों को इंजेक्शन नहीं लगाया जा सकता, साइड इफेक्ट क्या होते हैं, और वीडियो के लास्ट में हम जानेंगे इसकी डोज क्या रहती है, किस रूट से इसको लगाया जाता है। ये सभी बात इस वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखें जिससे संपूर्ण जानकारी आपको hydrocortisone injection के बारे में मिल सके। साथ ही वीडियो को अभी से लाइक करें और चैनल पर यदि पहली बार है तो चैनल को subscribe करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। hydrocortisone injection एक steroid injection है। यह हॉस्पिटल तथा क्लिनिकल यूज के लिए ही प्रयोग लिया जाता है। इसे सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की एडवाइस पर लगाया जाता है और डॉक्टर के सुपरविजन में लगाया जाता है। hydrocortisone glucocorticosteroid class की एक दवा है और नेचुरली इस हार्मोन को हम कॉर्टिकोस्टेरॉइड हार्मोन कहते हैं। अगर hydrocortisone injection के strength की बात की जाए, जो Primacort injection है क्या क्या strength में अवेलेबल है, तो यह प्रॉपर तीन strength में अवेलेबल है। पहला 100 मिलीग्राम, दूसरा 200 मिलीग्राम और जो तीसरा है 400 मिलीग्राम। अगर इनके प्राइस की बात करें इनके strength के अनुसार, तो जो 100 मिलीग्राम का इंजेक्शन है आपको चालीस रुपये एम आर पी का मिल जाता है। जो 200 मिलीग्राम इंजेक्शन है वो आपको सत्तावन रुपये एम आर पी का, और जो 400 मिलीग्राम का इंजेक्शन है एक सौ चालीस रुपये एम आर पी का मिल जाता है। और दोस्तों जो ये प्राइस मैंने बताई है, हो सकता है ब्रांड टू ब्रांड वेरी हो, Primacort injection कुछ अलग रेट में मिले, cort s injection अलग रेट में मिले, तो ये ब्रांड टू ब्रांड वेरी हो सकते हैं। जो आपको ईजिली अवेलेबल हो, जो सस्ता मिले उसे आप खरीद सकते हैं। दोस्तों hydrocortisone injection की अगर यूजेस की बात की जाए, किन किन बीमारी में इसका प्रयोग लिया जाता है, जैसा कि यह इंजेक्शन एक steroid injection है तो इसका जो प्रमुखतया प्रयोग है एड्रेनलिन इनसफिशियंसी की डिजीज़ में किया जाता है। इस समय व्यक्ति की जो एड्रेनलिन ग्लैंड है वो प्रॉपर रूप से steroid हार्मोन का सेक्रेशन नहीं करती, जिस कारण से व्यक्ति को हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है, उसके वजन में कमी हो सकती है, कमजोरी आना, उसको थकान लगना, मांसपेशियों में उसके दर्द होना और जब बैठ के खड़ा होता व्यक्ति उसमें उसको चक्कर आना, ये कुछ समस्याएं एड्रेनलिन इनसफिशिएंट प्रॉब्लम रहती है, तो उस समय ये hydrocortisone injection डॉक्टर द्वारा एडवाइज किया जाता है। इसके अलावा जो मोस्ट पॉपुलर इसका यूज सेकेंड नंबर पर लिया जाता है वो है एलर्जिक रिएक्शन को ठीक करने के लिए, वो भी सीवियर एलर्जिक रिएक्शन। इस समय व्यक्ति को स्किन पे फफोले होना, रेडनेस होना और स्वेलिंग और खुजली भी होना सामान्य बात है। इसके अलावा नाक बहना या नाक बंद होना, गले में सूजन आ जाना, चेहरे पे सूजन आना, कुछ निकलने में समस्या होना, व्यक्ति के चेस्ट में दबाव या खिंचाव महसूस होना, श्वास लेने में समस्या होना, ये कुछ प्रॉब्लम सीवियर एलर्जिक रिएक्शन के टाइम होती है। और यह जो समस्या है सामान्यतः किसी जहरीले कीड़े काटने के कारण, किसी केमिकल से एलर्जी हो जाने के कारण, मधुमक्खी काट लेने के कारण या किसी दवा के साइड इफेक्ट हो जाने के कारण, इन सभी के कारण होती है। तो उस समय hydrocortisone injection डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और साथ ही किसी अननोन एलर्जी कंडीशन में भी किसी एलर्जी हुई है, उसे रीज़न उसका पता नहीं है और यह लक्षण उनको दिखाई दे रहे हैं, तब भी डॉक्टर यह इंजेक्शन प्रिस्क्राइब करते हैं। साथ ही कोई पेशेंट है जिसको अस्थमा की शिकायत है तो अस्थमा के पेशेंट को भी ये लंबे समय तक इंजेक्शन दिया जाता है। स्किन रिलेटेड कुछ समस्या जैसे कि एक्जिमा की समस्या हो या सोराइसिस की समस्या हो, तब भी इंजेक्शन प्रयोग लिया जाता है। कोई पेशेंट है जिसको हड्डियों से संबंधित कुछ समस्या है जैसे कि रूमेटॉइड अर्थराइटिस या गोट, इन दोनों ही कंडीशन में हमारी हड्डियों में सूजन आ जाती है और दर्द होता है, तब भी यह injection hydrocortisone डॉक्टर द्वारा प्रयोग लिया जाता है। यदि कोई पेशेंट है जिसकी आरबीसी या प्लेटलेट काउंट में कुछ कमी हुई हो, किसी को कैंसर की शिकायत हो या ल्यूपस नाम की उसको ऑटो इम्यून डिसऑर्डर हो, या कोई पेशेंट हो जिसको सेप्सिस जो लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम है, लीवर में सूजन आ गई हो, तो इन सभी को भी hydrocortisone injection डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। साथ ही मल्टीपल स्क्लेरोसिस नाम की बीमारी है जिसमें हमारे स्पाइनल कॉर्ड में तथा ब्रेन में सूजन आ जाती है, तब भी यह जो Primacort injection है, hydrocortisone injection है, डॉक्टर द्वारा एडवाइज किया जाता है। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा यूजेस को कवर करने की कोशिश की है, फिर भी हो सकता है जो मैंने यूज़ बताया इसके अलावा किसी अन्य बीमारी में भी डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस से इसका प्रयोग ले। दोस्तों hydrocortisone injection अगर कॉन्ट्रा इंडिकेशन की बात की जाए, किन किन मरीजों में ये इंजेक्शन नहीं दिया जाता है, तो सबसे पहले यदि कोई व्यक्ति जिसको फंगल इन्फेक्शन की शिकायत है, कोई पेशेंट है जिसको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, किसी पेशेंट को लीवर या किडनी से संबंधित समस्या है, ट्यूबरक्लोसिस है, टाइफॉइड की समस्या है, ब्लड प्रेशर व्यक्ति का हाई रह रहा हो, हाइपरटेंशन की शिकायत हो, तो इन सभी पेशेंट को यह इंजेक्शन नहीं लगाया जाता। साथ ही जो मैंने लिस्ट बताई है पूरी कंप्लीट लिस्ट नहीं है, इसीलिए जिस बीमारी से आप पीड़ित हो या कोई मेडिसिन आपको चल रही हो तो उनके बारे में अपने डॉक्टर को ज़ोर से बताएं, जो सूटेबल डोज है इंजेक्शन की वो आपको कैलकुलेट करके लगाई जा सके, या आपको नहीं लगाना हो तो कोई दूसरा इंजेक्शन आपको लगाया जा सके। दोस्तों अब वीडियो में आगे अगर hydrocortisone injection के साइड इफेक्ट की बात करते हैं, किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो क्या-क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को डिजीनेस रहना, सिर दर्द रहना, ब्लर विजन मतलब धुंधला दिखाई देना, इरेगुलर हार्ट बीट होना मतलब हार्ट बीट का कम या ज़्यादा हो जाना, पल्स रेट भी चेंज हो सकती है, स्टोमक में अपसेट व्यक्ति को लग सकता है, यूरिन का जो आउटपुट है वो कम हो सकता है, हाथ या पाँव में सुन्नापन रहना या उनका टिंगलिंग हिलना, ये कॉमन समस्या हो सकती है। और लॉन्ग टर्म जब इसका यूज़ लेते हैं तो उस समय व्यक्ति को फंगल इन्फेक्शन होने की प्रॉब्लम रहती है, हड्डियों का कमज़ोर होना, बहुत ज़्यादा गुस्सा आना, एंजाइटी होना और फिजिकल वीकनेस रहना, ये कुछ समस्याएं साइड इफेक्ट के तौर पे होती है। और हो सकता है जो मैंने साइड इफेक्ट बताए इसके अलावा कोई अन्य साइड इफेक्ट आपको देखने के लिए मिले। यदि ऐसा हो तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि फर्दर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके और फ्यूचर में आप जो Primacort injection है, जो hydrocortisone injection है, इसका प्रयोग नहीं करें। दोस्तों अब वीडियो के लास्ट में हम जान लेते हैं इस इंजेक्शन की डोज क्या रहती है, किस रूट से इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। Primacort जो इंजेक्शन है यह आईवी इंट्रावीनस तथा आईएम इंट्रामस्कुलर दोनों ही रूट से लगाया जा सकता है। और अगर इसकी डोज की बात करें तो जो डोज है इस इंजेक्शन की पेशेंट की एज, वेट तथा जो कंडीशन की सीवियरिटी है उस पर डिपेंड करती है। आप कहीं पे पढ़ के या कहीं पे सुन के इसकी डोज की एक्यूरेसी नहीं निकाल सकते, ये सिर्फ प्रैक्टिकल जो पेशेंट की कंडीशन देखते हैं उसके अकॉर्डिंग ही निकाल सकते हैं। फिर भी मैं जो कॉमन रिकमेंडेड डोज है उसके बारे में बता दूं। सामान्यतः यदि किसी व्यक्ति को कम सीवियर कंडीशन हो, व्यक्ति की स्थिति कम बिगड़ी हुई हो, तो उस व्यक्ति को 100 मिलीग्राम जो Primacort injection है स्टेट लगाया जाता है। स्टेट मतलब सिर्फ एक इंजेक्शन लगाया जाता है। यदि उसको उन एलर्जिक रिएक्शन में काफ़ी फ़ायदा मिल गया हो तो नेक्स्ट इंजेक्शन नहीं लगाया जाता है, और एलर्जिक रिएक्शन ठीक नहीं हुई हो तो इस इंजेक्शन को दिन में दो बार या दिन में तीन बार 100 मिलीग्राम रिपीट किया जाता है। और कई बार जब सीवियर एलर्जी कंडीशन रहती है उस समय डॉक्टर इसमें 200 मिलीग्राम से लगाकर 500 मिलीग्राम भी कई बार प्रिस्क्राइब करते हैं और इसे कई बार दो घंटे या चार घंटे या छः घंटे बाद बार बार रिपीट भी करते हैं जब तक तो उनको डिजायर इफेक्ट नहीं मिल जाता। और इस इंजेक्शन का जो उपयोग है सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर के सुपरविजन में और डॉक्टर की एडवाइस पे ही किया जाता है, क्योंकि कुछ बड़ी समस्या कर सकता है steroid injection है। जब भी इस इंजेक्शन को अस्थमा के पेशेंट को दिया जाता है तो उस समय 100 मिलीग्राम hydrocortisone injection दिन में दो बार या दिन में तीन बार उसकी हालत सुधरने तक दिया जाता है, और उसके बाद दिन में एक बार जब तक उसको रिक्वायरमेंट है डॉक्टर उसको प्रिस्क्राइब करते हैं। और इस इंजेक्शन का प्रयोग जैसा मैंने बताया था सिर्फ हॉस्पिटल और क्लिनिक यूज के लिए, आप इसे घर पे प्रयोग नहीं करें, ना ही मेरा वीडियो देख के आप इसका प्रयोग करें, किसी और को प्रयोग लेने की सलाह दें। दोस्तों इसी के साथ इसके डोज का सेक्शन मैंने कंप्लीट कर दिया और वीडियो भी मैं लगभग सभी जानकारी आपको मैंने बता दी है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट थी। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा नई जानकारी आपको मिली होगी और वीडियो आपको ज़ोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया ज़रूर से इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को subscribe नहीं किया हो तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर जरूर से subscribe करें, जो पास में बेल आइकन इसे जरूर दबाएं जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे वीडियो सभी मुफ्त में आप देख सकें। आप तो अपने दोस्त mohitdadhich साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.